नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel latest nursing में। दोस्तों, UP CHO waiting list से जुड़ी बड़ी खबर हम आपको बताने वाले हैं आज। स्टूडेंट्स पूछ रहे थे चुनावों से पहले वेटिंग लिस्ट आ जाएगी या नहीं आएगी, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। और दूसरी बात, यहाँ पे हम एक लेटर जो एनएचएम ने निकाला था उसके बारे में पहले बताएंगे, उसका क्या मतलब है, ठीक है। तो आपके लिए थोड़ी अच्छी खबर है, यहाँ पे बताने जा रहे हैं, ठीक है। जैसा साथियों आप देख पा रहे हैं, state programme management unit national health mission Uttar Pradesh ने एक लेटर जारी किया था, जिसमें आपको पता होगा ये जो लेटर निकाला गया था 25/1/2022 को, यानी कि कल ही निकाला गया था। उसके बारे में हम आपको बताएंगे। देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है इस लेटर के बारे में। This is for general information to all concern that in view of general election. तो यहाँ पे इलेक्शन के बारे में कुछ बताया गया है, उसके बारे में legislative assembly in Uttar Pradesh, the process of online mutual reappointment has been postpone till further order. तो यहाँ पे जो mutual re-appointment वाली लिस्ट थी उसको यहाँ पे थोड़ा सा पोस्टपोन कर दिया है। किस वजह से? कि जो इलेक्शन है उनकी वजह से। यहाँ पे बताया गया है कि this is being issue with approval of competent authority. तो यहाँ पे साथियों आपको पता होगा UP CHO के जो कैंडिडेट थे उन्होंने जो mutual ट्रांसफ़र वाले जो फॉर्म भरे थे उनके यहाँ पे लिस्ट निकाली गई है, उसके बारे में बताया गया है। लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम्स ये है, the process of online mutual reappointment has been postpone till further order. तो यहाँ पे लिखा हुआ है पोस्टपोन्ड है, लेकिन हम आपको वो लिस्ट दिखाने वाले हैं, उसमें किस तरीके से कैसे कैसे जो है re-appointment हुए हैं। वहाँ पे आपको कैंडिडेट के नाम बताएंगे, उनका कहाँ पे जो है re-appointment हुआ है उसके बारे में बताएंगे, ठीक है। पहले ये चीज़ बताने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि चुनावों से पहले आपकी वेटिंग लिस्ट आएगी या नहीं आएगी, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। पहले मैं आपको re-appointment list दिखा देता हूँ एक बार। साथियों जैसा आप देख पा रहे हैं, NHM online mutual reappointment list यहाँ पे जारी कर दी गई है, पोस्टिंग ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे काफ़ी कैंडिडेटों की लिस्ट है। मैं आपको टोटल जो कैंडिडेट बताऊंगा, यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट हैं। साथियों जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे बारह सौ अठानवे कैंडिडेट जिनका mutual ट्रांसफ़र हुआ है, तो यहाँ पे इनकी लिस्ट है, उसके बारे में हम आपको बताएं किस तरीके से यहाँ पे किस किस को कौन सी जगह मिली है, mutual जो ट्रांसफ़र हुए हैं वो कहाँ पे हुए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको स्टार्टिंग से ही बता देता हूँ। जैसा आप देख पा रहे हैं, जैसे यहाँ पे रोल नंबर दे रखे हैं, नाम है शिवानी लाकरा, तो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर प्रो, प्रोसेस है, इन्होंने कहाँ से कराया था देखिए, प्रीव्यू पोस्टिंग डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये जो है आपकी प्रीव्यू है, उसके बाद में न्यू पोस्टिंग। जैसे कि मान लीजिए ये जो है यहाँ पे employment name Sunil Kumar, community health officer process. तो यहाँ पे जो प्रीवियस पोस्टिंग थी डिस्ट्रिक्ट थी इसकी आजमगढ़ में थी और जो न्यू पोस्टिंग होने वाली है उनकी जौनपुर में। यानी कि जो सुनील कुमार है उन्होंने जो mutual ट्रांसफ़र कराया था, पहले इनकी जो पोस्टिंग थी आजमगढ़ में थी, लेकिन उन्होंने mutual ट्रांसफ़र के ज़रिए जौनपुर कराना चाहा तो इनकी जौनपुर हो गई है, ठीक है, आजमगढ़ से जौनपुर में। उसी तरीके से यहाँ पे जो दूसरा कैंडिडेट है, देखिए दूसरा कैंडिडेट है यहाँ पे प्रियंका यादव। तो प्रियंका यादव ने इनकी ही जगह पे, तो वो प्रियंका यादव जौनपुर आना चाहती, जौनपुर से आजमगढ़ जाना चाहती थी और ये जो सुनील कुमार हैं आजमगढ़ से जौनपुर, उसी तरीके से इनका जो mutual ट्रांसफ़र हो गया है। और जो प्रियंका हैं वो जौनपुर से आजमगढ़ चली गई हैं, ठीक है, जौनपुर से उनका जो है re-appointment आजमगढ़ हो गया है। इस तरीके से यहाँ पे काफ़ी कैंडिडेट, बारह सौ अठानवे कैंडिडेट का जो है mutual ट्रांसफ़र हो गया है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन थी ये आपको बतानी थी। दूसरी बात, जो ये लेटर निकाला गया था इसी के अकॉर्डिंग निकाला गया था, इसी के लिए निकाला गया था। यहाँ पे आप पूरी लिस्ट देख सकते हो, ये mutual ट्रांसफ़र वाली है। और ये जो लिस्ट थी आपको पता होगा UP CHO ने जो mutual फॉर्म भरे थे उनकी ये लिस्ट है। और अब आपको बताने वाले हैं जो CHO waiting list के बारे में। देखिए CHO waiting list के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो CHO की वेटिंग लिस्ट है आएगी। काफ़ी लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि वेटिंग लिस्ट नहीं आएगी, तो साथियों मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे वेटिंग लिस्ट तो आएगी, लेकिन थोड़ा सा लेट हो सकता है, इस वजह से थोड़ी सी यहाँ पे प्रॉब्लम्स हो सकती है। लेकिन जो इलेक्शंस के लिए एक लेटर निकाला था एनएचएम के द्वारा, तो यहाँ पे वो लेट हो जाएगी। इलेक्शंस जो है अप्रूवल नहीं कर रहे हैं, इलेक्शंस आपको पता है यूपी में इलेक्शन आने वाले हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा उसमें टाइम लग रहा है। तो अभी जो वेटिंग लिस्ट अभी आपकी नहीं आएगी, इलेक्शन जो अप्रूवल उसके अकॉर्डिंग जो लेटर निकाला था उसके बाद ही एक लेटर निकाला जाएगा, उसके बाद जो है आपकी वेटिंग लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी जाएगी। तो दोस्तों वेटिंग लिस्ट आएगी, आप ये ना सोचें कि वेटिंग लिस्ट कैंसिल करती है तो इसका मतलब आएगी ही नहीं। वेटिंग लिस्ट तो आनी ही है, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका सिलेक्शन हो रखा है जो वेटिंग लिस्ट में ही है, ठीक है। तो वेटिंग लिस्ट आएगी आपकी। वैसे भी यूपी के जो CHO कैंडिडेट हैं वेटिंग लिस्ट के काफ़ी इंतज़ार में हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में दोस्तों ये बात बतानी थी आपको, ये mutual ट्रांसफ़र re-appointment वाली लिस्ट आई है ये इसके बारे में, और ये जो एनएचएम के द्वारा इसके ही रिगार्डिंग जो लेटर निकाला गया था उसके बारे में ही आपको बताना था। आ, हर तरह की जानकारी, नई अपडेट हम आपको बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जो दोस्तों जल्दी से चैनल को subscribe करें, ताकि जितनी भी न्यू अपडेट होंगी नर्सिंग से रिगार्डिंग, CHO से रिगार्डिंग, वो सब आपको पता चलेगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट अपडेट जल्दी से ले, जल्दी से लेके आएंगे आपके लिए। धन्यवाद।